महिला एवं बाल विकास रज्यमंत्री कमलेश डाणडा ने बुद्वार को चंडिगड में विभाग की विभिन योजनाओं और प्रियोजनाओं की सिमिक्षा के लिए आयोजित एक बैठक की अध्यक्षा की बैठक में महिला एवं बाल विकास रज्यमंत्री ने प्रदेश में महिलाओं और बच्चों के कल्यानार्थ चलाई जा रही विभिन योजनाओं और प्रियोजनाओं को पूरे ताल मेल और इमानदारी से लागू करते हुए पूरी मजबूती से कारह करने के निर्देश दिय हैं यह बताए जाने पर की प्रदेश में महिलाओं की सुईधा के लिए दिसंबर 2018 से शुरू की गई महिला हैल्प लाइन 181 पर अब तक की गई 9624 कोल्स में से 1114 कोल्स महिलाओं से संबंदित प्रभावी कोल थी शिरीमती डाना ने तुरंत महिला हैल्प लाइन पर कोल किय और स्वयम इस सबंद में विश्त्रित जानकरी प्रावत की अधिकारी द्वारा बताये जाने पर कि लाइन्स कम में होने के कारण कई बार लाइन विजी आती रहती हैं उन्होंने इन लाइन्स को बढ़वाने का आश्वशन दिया बैठक में बताया गया कि बालिकाओं का आस्तितव बनाए रखने उनकी सुरक्षा सुनिश्चित करने उन्हें आतम निर्भर बनाने उनके प्रती लोगों की मानसिक्ता को बदलने और घटते लिंगानुबाद को संतुलित करने के उदेश्या से जनुरी 2015 में शुरू किये गए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ क कार्यकरम के फलसवरूप अक्तूबर 2019 तक लिंगानुबाद 830 से बढ़कर 919 हो गया है राज्या सरकार द्वारा इस कार्यकरम के प्रभावी प्रियावन के लिए किये गए प्रियासों के कारण ही ऐसे उत्साव वर्दक प्रिणाम सामने आये हैं और हर्याना अन्य राज् को कि पोशन स्तर को सुधारने के लिए रज्यके सभी जिलों में पोशन अभियान चलाया जा रहा है ताज़ा अपडेट्स के लिए अर्थपरकास ट्रीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें